नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सावन की दूसरी सोमवारी में शिवालयों में भक्तों का सैलाब। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने जमीन को लेकर किया बड़ा फैसला। खत्म हुई Bhojpuri industry के दो दिग्गजों Pawan kheshari के बीच की दुश्मनी। मुख्यमंत्री के गृह जिले से पहुंचा फरियादी तो CM ने दिया खास निर्देश। आरसीबी की कोचिंग स्टाफ में हो सकते हैं बड़े बदलाव। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सावन की दूसरी सोमवारी में शिवालयों में भक्तों का सैलाब। आज यानी कि 17 जुलाई को सावन की दूसरी सोमवारी है। ऐसे में आज शिवालयों में भक्तों का तांता सुबह से ही देखने को मिला। Bihar की राजधानी पटना समेत मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर समेत सभी स्थानों पर श्रद्धालुओं की भीड़ देखी गई। समस्तीपुर में मिथिलांचल के देवघर कहे जाने वाले विद्यापति धाम स्थित उगना महादेव मंदिर में रात एक बजे से ही श्रद्धालु कतारों में खड़े दिखे। वहीं बाबा गरीबनाथ मंदिर में आज के दिन दो लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं के द्वारा जलाभिषेक किया गया है। Bihar की राजधानी पटना के खाजपुरा और कंकड़बाग समेत कई स्थानों पर स्थित शिवालयों में भी जलाभिषेक करने की लंबी भक्तों की कतार देखी गई। इस दौरान मंदिर में सभी चीजें शांतिपूर्ण तरीके से हो सके इसलिए जगह-जगह पर वॉलंटियर्स भी खड़े किए गए थे। मुख्यमंत्री के गृह जिले से पहुंचा फरियादी तो CM ने दिया खास निर्देश। आज Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar के द्वारा जनता दरबार लगाया गया, जिसमें एक फरियादी उनके गृह जिला नालंदा से अपनी शिकायत लेकर आया। बता दें कि उसके आवेदन को देखकर एक बार मुख्यमंत्री भी अचंभित रह गए, क्योंकि फरियादी का जिला नालंदा के एंकरगढ़ सराय ब्लॉक में था, लेकिन आवेदन पर जहानाबाद जिले का नाम लिखा हुआ था। उन्होंने कहा कि इस आवेदन में तो जहानाबाद लिखा हुआ है, जिस पर फरियादी के द्वारा बताया गया कि उसका घर नालंदा के एंकरगढ़ सराय ब्लॉक में पड़ता है और उसकी समस्या बोरिंग की है, जिस पर CM नीतीश के द्वारा तुरंत इस समस्या से संबंधित विभाग के अधिकारी को फोन लगाया गया और कहा कि यह नालंदा की बात है, जरा तुरंत बोरिंग से जुड़ा यह मामला देखिए। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने जमीन को लेकर किया बड़ा फैसला। राज्य में जमीन के सर्वे को सही से निपटाया जा सके इसके लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा जमीन को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके तहत अब खेत का नक्शा के बगैर खेत का कागज वितरित किया जाएगा। इसको लेकर विभाग की ओर से आदेश भी जारी कर दिया गया है। दरअसल नक्शा का निर्माण करने वाले भू नक्शा सॉफ्टवेयर के काम नहीं करने से नक्शा लोगों को नहीं दिया जा रहा, जिससे कि अंतिम रूप से खतियान का प्रकाशन करने में देरी हो रही है, जिस कारण सर्वे का काम फंसा हुआ है। बता दें कि भू नक्शा सॉफ्टवेयर का संचालन केंद्र सरकार की एजेंसी एनआईसी करती है। ऐसे में विभाग के अधिकारियों का मानना है कि एजेंसी की ओर से एनआईसी नक्शा बनाने में सहयोग नहीं कर रही, जिस वजह से सर्वे का काम बाधित हो रहा है। इसी को देखते हुए विभाग की ओर से यह फैसला लिया गया है। बैंक में है 19 जुलाई को काम तो निपटाए पहले। अगर आप भी 19 जुलाई 2023 को बैंक जाकर किसी काम को निपटाने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल 19 जुलाई को बैंकों में कामकाज प्रभावित रहने वाले हैं, क्योंकि all India bank employees association के आह्वान पर देश भर के बैंक कर्मी अपनी विभिन्न मांगों को लेकर आंदोलन करने वाले हैं। इस आंदोलन में सार्वजनिक क्षेत्र के सभी बैंक, निजी बैंक, सहकारी बैंक और all India Gramin bank employees association एवं all India Gramin bank officer association के सदस्य भी शामिल होने वाले हैं। बता दें कि उन्नीस जुलाई को बैंकों का राष्ट्रीयकरण दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इस दिन बैंक कर्मी अपने हक और अपने अधिकार की मांगों पर चर्चा करते हैं। ऐसे में इस दिन सभी बैंकों के कर्मी अपनी मांगों से संबंधित बैच लगाएंगे और बैंक के समक्ष प्रदर्शन करेंगे। Hunter Queen नाबालिग पर पुलिस ने तीस हजार का लगाया जुर्माना। जेपी गंगा पथ पर जानलेवा करतब दिखाने वाली एक किशोरी का वीडियो Hunter Queen नाम से इंटरनेट मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। ऐसे में Hunter Queen के इस वीडियो को देखकर गांधी मैदान थाने की पुलिस के द्वारा उस पर तीस हजार रुपए का जुर्माना ठोक दिया गया और इसके साथ ही परिवहन विभाग को बाइक का रजिस्ट्रेशन एक साल तक के लिए रद्द करने की अनुशंसा की गई है। इन सब के अलावा पुलिस के द्वारा किशोरी को गलती का एहसास करवाया जा सके इसके लिए उसका चेहरा ढककर एक वीडियो भी बनाया गया है, जिसमें वे कहते नजर आ रही है कि मैंने एक खतरनाक स्टंट किया था, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है और मैं आगे से ऐसा नहीं करूंगी। इस वीडियो को पुलिस के द्वारा अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर भी अपलोड किया गया है। बता दें किशोरी पर मोटरयान अधिनियम के तहत कार्रवाई की गई है। मालूम हो कि इस किशोरी की उम्र महज सत्रह साल है। Bihar में एक हजार एक सौ तेरह अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति के लिए आवेदन आज से। आज यानी कि सत्रह जुलाई से Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति के लिए आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत हो गई है, जो कि बीस जुलाई तक चलेगी। यानी कि अतिथि शिक्षक बनने के इच्छुक अभ्यर्थी आज से बीस जुलाई तक आवेदन कर सकते हैं और फिर आवेदन किए जाने के बाद इक्कीस जुलाई को विभाग की ओर से मेधा सूची का प्रकाशन किया जाएगा और फिर चौबीस जुलाई तक मेधा सूची पर आपत्ति लिया जाएगा और पच्चीस जुलाई का इसका निराकरण कर छब्बीस जुलाई को मेधा सूची का अंतिम प्रकाशन कर दिया जाएगा। इसके बाद फिर तीस से इकतीस जुलाई तक चयनित अतिथि शिक्षकों को स्कूलों में योगदान करा दिए जाएंगे। बता दें कि इस आवेदन के जरिए राज्य के नौ हजार तीन सौ उच्च माध्यमिक स्कूलों में अंग्रेजी, गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र, प्राणी शास्त्र एवं वनस्पति शास्त्र विषय के लिए कुल एक हजार एक सौ तेरह अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। खत्म हुई Bhojpuri industry के दो दिग्गजों Pawan kheshari के बीच की दुश्मनी। खत्म। Bhojpuri industry के दो दिग्गज पवन सिंह और खेसारी लाल यादव की दुश्मनी खूब चर्चा में बनी रहती है। दोनों एक दूसरे के खिलाफ खुलकर कई बार बात करते हुए भी नजर आ चुके हैं, लेकिन अब इनके बीच की यह दुश्मनी खत्म हो गई है। दरअसल Filmfare Femina Bhojpuri icons award show की शाम में दोनों कलाकारों ने एक दूसरे को गले लगाया और अपने गिले शिकवे को दूर किया। इसके साथ ही इस दौरान खेसारी लाल यादव के द्वारा यह तक कह दिया गया कि जब तक वह जीवित है पवन सिंह उनके बड़े भाई रहेंगे। उन्होंने कहा कि हम दोनों के बीच ना कभी झगड़ा था, ना है और ना रहेगा। वहीं पवन सिंह के द्वारा एक गाना भी गाया गया, जिसके बाद खेसारी लाल पवन सिंह के गले लग गए, जिस पर पवन सिंह ने कहा कि हम लोग भाई हैं। बता दें कि इस कार्यक्रम में मनोज तिवारी, रवि किशन, मोनालिसा, विशाल सिंह सहित भोजपुरी जगत के तमाम छोटे बड़े चेहरे शामिल हुए थे।
Bihar में बढ़ा dengue-malaria का खतरा। मानसून के सीजन में मच्छरों से होने वाली कई बीमारियां पनपने लगती है, जिनमें dengue-malaria, चिकनगुनिया जैसे संक्रमण शामिल है। बता दें कि सरकारी आंकड़ों के मुताबिक Bihar की राजधानी पटना में एक सप्ताह में कुल तेरह मरीजों को चिन्हित किया गया है जिन्हें मलेरिया है, जबकि शहर के पांच स्थानों पर डेंगू का लार्वा पाया गया है। इसको देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की ओर से सभी लोगों को सतर्क रहने की बात कही गई है और साथ ही विशेष सावधानी बरतने की भी अपील की गई है। बता दें कि जिला मलेरिया पदाधिकारी डॉक्टर सुभाष चंद्र प्रसाद के द्वारा बताया गया कि डेंगू और मलेरिया के मामले को देखते हुए एंटी लार्वा नष्ट करने के लिए अलग टीम गठित करने को कहा गया है, जो चिन्हित जगहों पर लार्वा नष्ट करने का काम करेगा। प्रशिक्षण शिविर में Bihar के उन्नीस खिलाड़ियों का चयन। सात से तेरह अगस्त तक पटाया के थाईलैंड में आयोजित होने वाला सोलहवां वर्ल्ड ड्रैगन बोट चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए Bihar से उन्नीस खिलाड़ियों का चयन किया गया है, जिन्हें भारतीय टीम में शामिल किया गया है। बता दें कि इन उन्नीस खिलाड़ियों में बारह खिलाड़ी पुरुष वर्ग से हैं तो वहीं सात खिलाड़ी महिला वर्ग से हैं। बता दें कि ये सभी खिलाड़ी पश्चिम बंगाल के इको पार्क में आयोजित किए गए विशेष प्रशिक्षण शिविर में भाग लेने के लिए रवाना हो चुके हैं और शिविर में भाग ले चुके हैं। मालूम हो कि यह प्रशिक्षण शिविर चार अगस्त तक चलने वाला है। बता दें कि जिन उन्नीस खिलाड़ियों का चयन किया गया है उनमें पुरुष वर्ग से दीपक कुमार यादव, दीपक कुमार, रुद्र प्रताप सिंह, रोहित सिंह, श्यामलाल मंडल, अमन राज, कृष्ण कुमार, सुमन कुमार सुमन, सोनू कुमार वर्मा, पंकज कुमार ज्योति, तो वहीं महिला वर्ग से ललिता मरांडी, नीलू कुमारी, अनीता कुमारी, वंदना कुमारी, अंकिता कुमारी, अनामिका, काजल कुमारी, कोमल कुमारी के नाम शामिल हैं। अड़तीस जिलों में औसत उन्नीस एमएम बारिश, कई नदी खतरे के निशान के पार। Bihar के अड़तीस जिलों में बीते 48 घंटे में कुल 19 एमएम बारिश हुए हैं, जबकि नेपाल में 55 एमएम बारिश हुई है। ऐसे में बारिश की वजह से कई नदियों के जलस्तर में काफी तेजी से वृद्धि आई है, जिनमें बागमती, कोशी, कमला, महानंदा और गंडक नदी शामिल है। बता दें कि बीते दिन इन नदियों का जलस्तर खतरे के निशान से तेईस से एक सौ तेरह सेंटीमीटर ऊपर रहा। मुजफ्फरपुर स्थित बागमती नदी के बेनीबाद स्टेशन पर जलस्तर खतरे के निशान से इकसठ सेंटीमीटर ऊपर रिकॉर्ड किया गया। खगड़िया में कोसी नदी के डुमरी स्टेशन पर जलस्तर छियालीस सेंटीमीटर, बलतारा में नौ सेंटीमीटर, पूर्णिया के पूर्णिया के डेगरा घाट में महानंदा नदी में उनासी सेंटीमीटर, अररिया के परमान नदी का जलस्तर खतरे के निशान से एक सौ तेरह सेंटीमीटर ऊपर है। मधुबनी के जयनगर में कमला नदी खतरे के निशान से नौ सेंटीमीटर, कटिहार के झावा स्थित महानंदा नदी में उनसठ सेंटीमीटर, गोपालगंज के डुमरी घाट में गंडक अगले दो दिनों में लाल निशान को पार कर जाएगी। केंद्रीय जल आयोग के मुताबिक अड़तालीस घंटे के दौरान नेपाल और Bihar में होने वाली बारिश से पांच नदियों के जलस्तर में सात से पचासी सेंटीमीटर की बढ़ोतरी हो सकती है। lathicharge के खिलाफ संवैधानिक लड़ाई लड़ेगी भाजपा। बीते तेरह जुलाई को बीजेपी के द्वारा किए गए विधानसभा मार्च के दौरान पटना पुलिस के द्वारा lathicharge की गई थी, जिसमें कई कार्यकर्ता घायल हुए थे, तो वहीं एक कार्यकर्ता की मौत भी हो गई थी। ऐसे में अब इन सभी घटनाक्रम को बीजेपी के द्वारा गंभीरता से लिया गया है और Bihar सरकार के खिलाफ संवैधानिक मोर्चों पर लड़ाई करने के लिए तैयार है। बता दें कि बीजेपी महागठबंधन सरकार को घेरने की तैयारी कर चुकी है। इस पूरे घटनाक्रम को लेकर राज्यपाल को भी ज्ञापन सौंप दिया गया है। तो वहीं पार्टी की ओर से चार सदस्यीय एक टीम का भी गठन किया गया है जो इस मामले की जांच करेंगे। इसके अलावा न्यायालय में परिवाद दायर हो गया है और अब महिला कार्यकर्ता भी पर हुए lathicharge को लेकर महिला आयोग का भी दरवाजा खटखटाने की तैयारी की जा रही है। अनुसूचित जाति जनजाति आयोग में भी पीड़ित पक्ष शिकायत दर्ज कराने की तैयारी में है। chirag paswan और पशुपति पारस ने बढ़ाई बीजेपी की टेंशन। एक तरफ जहां बीजेपी की ओर से 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर अपने सभी पुराने साथियों को एक करने में कोशिश की जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर पशुपति पारस और chirag paswan ने बीजेपी की टेंशन बढ़ा दी है। दरअसल पशुपति पारस की ओर से यह ऐलान कर दिया गया है कि वह हाजीपुर की लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने कहा कि अगर दल टूटता है तो जुड़ जाता है, लेकिन जब दिल टूटता है तो मिलना मुश्किल होता है। दरअसल बीजेपी चाहती है कि chirag paswan और पशुपति पारस एक होकर हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़े, इसलिए केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय के द्वारा दोनों नेताओं से अलग अलग मुलाकात भी की गई थी, लेकिन पशुपति पारस ने उनके इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया और हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया। सीएम नीतीश के आरोपों के बीच राजद एमएलसी सुनील सिंह का पोस्ट। कुछ दिनों से सियासी गलियारों में ऐसी चर्चा चल रही थी कि लालू यादव के करीबी और राजद एमएलसी सुनील सिंह बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। दरअसल पिछले दिनों सुनील सिंह केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात किए थे, जिसका तस्वीर भी वायरल हुआ था। वहीं इसके बाद सीएम नीतीश के द्वारा उनकी क्लास भी लगाई गई थी, लेकिन अब इन सब के बीच सुनील सिंह के द्वारा रविवार देर रात को अपने फेसबुक पर एक पोस्ट शेयर किया गया, जिसमें उन्होंने खुद की एक तस्वीर शेयर की और कैप्शन में लिखा कि ना तो हाँ बोलेंगे और ना तो न बोलेंगे। निर्देशानुसार बता दें कि अब सुनील सिंह के इस पोस्ट के कई सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। PM Narendra मोदी को लेकर उपेंद्र कुशवाहा ने कहा ये कल यानी कि 18 जुलाई को दिल्ली में बीजेपी के द्वारा आयोजित की गई एनडीए की बैठक में शामिल होने के लिए कुल 19 दलों को निमंत्रण भेजा गया है, जिसमें एक दल उपेंद्र कुशवाहा की रालोजद भी है, जो उन्होंने जेडीयू से अलग होकर बनाया था। ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा Bihar की राजधानी पटना में मीडिया से बातचीत करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर कहा गया कि वह बड़े पहलवान हैं, उनके सामने विपक्ष में कोई खड़ा होने की स्थिति में नहीं है। अगर कोई उनके कद का होता तो कहते कि मुकाबला है। उन्होंने कहा कि विपक्षी एकता सिर्फ बैठक तक ही सीमित है। बैठक खत्म होने के बाद सभी एक दूसरे के खिलाफ बोलती नजर आएंगे। उनके पास जनता के सामने रखने के लिए कोई एजेंडा नहीं है। सिर्फ एक ही लक्ष्य है कि मोदी को सत्ता से हटाना है। वह सिर्फ सत्ता के लिए साथ आने का दावा करते हैं। आरसीबी की कोचिंग स्टाफ में हो सकते हैं बड़े बदलाव। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की कोचिंग स्टाफ में कुछ बड़े बदलाव हो सकते हैं। दरअसल फ्रेंचाइजी के द्वारा अभी तक टीम के क्रिकेट संचालन निदेशक माइक हेसन और प्रमुख कोच संजय बांगर के साथ करार को रिन्यू नहीं किया गया है, जबकि ईएसपीएन क्रिक इन्फो के मुताबिक सितंबर तक करार रिन्यू हो जाते हैं। ऐसे में यह आशंका जताई जा रही है कि फ्रेंचाइजी टीम के कोचिंग स्टाफ को बदल सकती है। हालांकि इसकी पुष्टि नहीं हो सकती है कि आरसीबी ने हेसन और बांगर को सूचित किया है या नहीं। हालांकि आरसीबी ने एक बयान में कहा था कि आरसीबी के साथ उनका करार अभी भी बरकरार है। अगर टीम में कुछ भी बदलाव होता है तो आगे सूचित किया जाएगा।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, नुन्नू गोलू कुमार, सचिन कुमार, अमन कुमार, विनीत चौहान, नौशद अंसारी, रोशनी खातून, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद अफजल मंसूरी, सदुल्लाह पलवी, मुटु रंगीला, अरुण प्रभाकर, बब्बन कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार नाबालिग वाहन चालकों के खिलाफ सरकार की ओर से क्या कदम उठाए जाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।